प्राचीन और दुरलब्ध नुस्खा है, यह नुस्ख्या इतना फाइदेमंद है कि इसे खाकर बुढ़ा व्यक्ती भी जवान जैसी कामुत तेजना को पाल लेता है, और जवान तो दो दिन लगातार बीवी चीखें निकल वा सकता है. तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप इस नुस्खे को बनाए और कैसे इस नुस्खे का इस्तमाल करें, इस नुस्खे के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखते रहेए, सबसे पहले हम बात करते हैं इसमें कौन सी? और शादियां हमें चाहिए, नमबर एक, अश्वगंधा पाउडर नमबर दो, एक ग्लास दूद तो दोस्तों ये जानते हैं ये नुस्खा कैसे बनाए, दोस्तों ये नुस्खा बनाना बहुत ही आसान है, आपको एक ग्लास दूद में अश्वगंधा पाउडर डाल देना ह याद रखे कि अश्वगंधा की मात्रा एक चमच के बराबर होनी चाहिए उससे ज्यादा ज्यादा नहीं क्यूंकि अश्वगंधा की तासीर बहुत गर्म होती है इसलिए इसकी मात्रा कम रखें अब इस दूद को अच्छे से मिलाने पर आपका यह नुस्खा तयार हो जाता है नुस्खे को प्रयोग करने का तरीका आपको यह जो नुस्खा बताया है वह एक बार में प्रयोग करने के लिए है यानी जितना भी यह मिश्रन बन जाए उसे एक बार में ही पी जाए इसको आप सोने से पहले प्रयोग कर सकते हो यह नुस्खा पुरुशों के अंदर अत्यधे कामुत तेजना पैदा करता है और इस नुस्खे से बुढ़े भी जवानी महसूस करते है अश्वगंधा के फाइदे अश्वगंधा आपको किसी भी हर्बल शौप या देशी दवाओं की दुकान से आसानी से मिल जाएगा इसके इस्तमाल से आप अपने शरीर में फिजिकल कमजोरी को दूर कर सकते हैं यह शरीर को उर्जा और चुस्ती स्फूर्ती प्रदान करता है तथा जीवनी अशक्ती को ब्राता है नुस्खे प्रयोग करते समय पर हिस जब भी आप इसका सेवन करें इस दौरान आपको सिग्रेक मान साहर शराब और अधिक मसालेदार और खटाई योग भोजन नहीं कर चाहिए इसका सेवन करके रात में ज्यादा नहीं जागना चाहिए इसके साथ ही दिन में सोने से भी बचना चाहिए किसी भी प्रकार की बिमारी वाले या नियमत रूप से दवाईया लेने वाले व्यक्ति इसे ना ले या लेने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर सलाह ल एले तुदू